आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel Maha Adhyayan में। वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर दीजिए। आज हम करने जा रहे हैं हमारी छठी की कक्षाओं के लिए विज्ञान की वर्कशीट, जिसका नंबर है 19 और आज हमारी तारीख है 4 दिसंबर। शुरू करते हैं। हम पढ़ने जा रहे हैं प्रकाश, छाया और परावर्तन के बारे में, जिसके बारे में हम पहले भी काफ़ी सारी बातें कर चुके हैं। जब प्रकाश किरणें किसी वस्तु पर गिरती हैं तो वे टकराकर उसी माध्यम में वापस आ जाती हैं। प्रकाश किरणों की इस प्रक्रिया को प्रकाश का परावर्तन कहा जाता है। मैंने आपको बताया भी था, परावर्तन का मतलब होता है लौट कर आ जाना। हम सोचते हैं कि कोई वस्तु जब हमें दिखाई दे रही है तो वह हमारी आंखों की रोशनी की वजह से है, लेकिन पिछली वर्कशीटों में हम ये समझ चुके हैं कि हमारी आंखें होने के बाद भी हम वस्तु को तब नहीं देख पाते जब अंधेरा होता है। हम प्रकाश की वजह से वस्तुओं को देख पाते हैं। तो हमें वस्तुएं तब दिखाई देती हैं जब प्रकाश की किरणें वस्तु पर पड़ती हैं और वस्तु पर पड़ने के बाद वो टकराकर वापस आती हैं। ऐसी स्थिति में ही हमें वस्तु दिखाई देती है और ये प्रकाश का टकराकर लौटना ही प्रकाश का परावर्तन है। प्रकाश के इसी परावर्तन को समझने के लिए हम एक गतिविधि करेंगे। करना क्या है, हमें शीशे के सामने खड़ा होना है। समतल दर्पण यानी कि जो हमारे घर में शीशा है, एक बड़ा सा शीशा, सीधा शीशा, उसके सामने हम खड़े हो जाएंगे और अपने चित्र को, प्रतिबिंब को देखेंगे। उसके अंदर प्रतिबिंब मतलब जो उसके अंदर हम दिखाई देते हैं वो हमारा प्रतिबिंब है, हमारे जैसा जो दिखाई दे रहा है उसे देखेंगे। उसे देखने के बाद आपको बताई, बताना है क्या आपका प्रतिबिंब आपके शरीर का आकार एक ही है? तो हम कहेंगे हाँ, जैसे हम यहाँ दिखाई देते हैं वैसे ही हम शीशे में भी दिखाई देते हैं। उसके बाद हमसे पूछा गया है कि आप अपना बायां हाथ ऊपर उठाइए और फिर बताइए कि जो सामने प्रतिबिंब था उसने कौन सा हाथ उठाया। तो जो हम हाथ उठाएंगे वो उसके सामने वाला ही हाथ उठाएगा जो कि उसका उल्टा हाथ होगा। यानी अगर हमने बायां हाथ उठाया है तो वो अपना सीधा हाथ उठाएगा जिसे हम दायां हाथ बोलते हैं। अगर हम दायां हाथ उठाते तो वो अपना सीधा हाथ उठाता। अब आगे की तरफ देखते हैं, हम दो कदम पीछे की तरफ चलेंगे और फिर हम देखेंगे कि जब हम पीछे की तरफ दो कदम जाते हैं तो प्रतिबिंब में क्या होता है या प्रतिबिंब क्या करता है। तो हम देखेंगे हमारा प्रतिबिंब भी पीछे की तरफ चलता है। हम दो कदम पीछे चलते हैं तो वह भी दो कदम पीछे चलता है। अब समझते हैं इन सब बातों को।
एक और एक्टिविटी करनी है जो हम फिलहाल यहाँ कर रहे हैं। दर्पण के सामने खड़ा होना है, यानी कि शीशे के सामने, और ये एक्टिविटी एक महेश नाम के लड़के को लेकर की गई है। तो चलिए हम भी महेश के नाम से ही इसे पढ़ लेते हैं। महेश शीशे के सामने यानी कि दर्पण के सामने खड़ा होता है और वह एक आकृति देख सकता है जो उसी के जैसी है और इसी को प्रतिबिंब कहते हैं। तो प्रतिबिंब क्या होता है? दर्पण में शीशे में देखने पर जो हमारी ही जैसी आकृति दिखाई देती है वह हमारा प्रतिबिंब है। ये प्रतिबिंब हमें सिर्फ तब दिखाई दे सकता है जब कोई प्रकाश का स्रोत वहां मौजूद हो। जैसे जब प्रकाश सूर्य या बल्ब जैसे प्रकाश स्रोत से महेश पर पड़ता है तो प्रकाश किरणें फिर से परावर्तित हो जाती हैं, जिससे एक प्रतिबिंब बनता है। जब ये परावर्तित किरणें महेश की आंखों में प्रवेश करती हैं तो वह अपने प्रतिबिंब को देख सकता है। और यही बात मैंने अभी अभी आपको पिछले क्रियाकलाप में बताई कि हम क्यों दिखाई देते हैं और हम क्यों देख पाते हैं, क्योंकि प्रकाश हमारे ऊपर पड़ता है और वो लौट जाता है और हमारी आंखों में भी पड़ता है, जिसकी वजह से हमें चीजें दिखाई देती हैं। तो प्रकाश का पड़ना और लौटना, इसकी वजह से हमें प्रतिबिंब दिखाई देता है। मतलब ये कि अगर आप अंधेरे में शीशे के सामने खड़े होंगे तो आपको शीशे में कुछ भी दिखाई नहीं देगा, तब दिखाई देगा जब रोशनी हो। इस गतिविधि से हम एक समतल दर्पण में बने प्रतिबिंब की कुछ विशेषताओं का निरीक्षण करते हैं। मतलब जब हमने ये एक्टिविटी की, ये क्रियाकलाप किया, तो हमने कुछ चीजें जानी और समझी, और वो निम्नलिखित चीजें हैं। प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के समान होता है। मतलब हम अगर मोटे हैं तो आकार प्रतिबिंब जो दिखाई देगा वो मोटा दिखाई देगा, हम पतले हैं तो प्रतिबिंब में पतला दिखाई देगा। आपको ध्यान रखना है, समतल दर्पण लेना है। समतल दर्पण मतलब वही सामान्य दर्पण जो हम अपने घरों में इस्तेमाल करते हैं शक्ल देखने के लिए। दूसरी बात ये कि प्रतिबिंब पार्श्व उल्टा होता है। पार्श्व उल्टा मतलब जो हमारा सीधा हाथ है वो प्रतिबिंब का उल्टा हाथ होगा, जो हमारा उल्टा हाथ है वो प्रतिबिंब का सीधा हाथ होगा। हमारी सीधी आंख प्रतिबिंब की उल्टी आंख है और हमारी उल्टी आंख प्रतिबिंब की सीधी आंख है। तो आप समझ गए होंगे, इसी को पार्श्व कहते हैं। एक उल्टा होता है, ऊपर सिर नीचे पैर हो जाए, वो भी उल्टा होता है, लेकिन उल्टा सिर्फ उल्टा नहीं, पार्श्व उल्टा मतलब जैसे हम खड़े हैं चित्र भी वैसा ही खड़ा होगा, लेकिन हमारे उल्टे अंग सीधे दिखाई देंगे और सीधे उल्टे दिखाई देंगे, पार्श्व उल्टा बोलते हैं इसे। प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उतनी ही दूरी पर बनेगा, मतलब हम शीशे से जितनी दूर खड़े हैं शीशे में हम देखेंगे तो शीशे में दिखाई देगा कि शीशे के अंदर भी हम पीछे की तरफ उतनी ही दूरी पर खड़े हैं। अगर हम आगे चलकर आ जाएंगे तो चित्र भी आगे चलकर आ जाएगा, प्रतिबिंब भी आगे आ जाएगा, पास आ जाएगा।
और चौथी खास बात ये है जो मैंने आपको बताई, हम जब चलेंगे तो वह भी चलता है आगे और पीछे की ओर। लेकिन सच में ऐसा होता नहीं है, क्योंकि वो तो चित्र है, प्रतिबिंब है, वास्तव में कोई मनुष्य या वस्तु वस्तु चीज नहीं है। इसलिए हमें ऐसा लगता है कि वो चल रहा है, लेकिन वास्तव में वहां पर कोई चीज है नहीं, केवल वो प्रतिबिंब है। ये आपको ध्यान रखना है। अब चलते हैं आगे की तरफ। अब ये देखिए जो यहाँ पर लिखा हुआ है, एम्बुलेंस लिखा है, और ये यही है पार्श्व उल्टा, जो हमने अभी बात की पार्श्व उल्टा। अगर इसे शीशे में आप लिख देखेंगे तो आपको ये दिखाई देगा एम्बुलेंस लिखा हुआ, और यही यहाँ पर हमें क्रियाकलाप के तौर पर कहा गया है। वाहन पर लिखा हुआ शब्द पढ़ना है और समतल दर्पण की ओर कागज को रखना है। एक कागज पर एबीसी अक्षर लिखने हैं और ये क्रियाकलाप भी आप जरूर करके देखिएगा। कागज पर लिखिए, उसके बाद शीशे में जब देखेंगे तो आपको ए ऐसा दिखाई देगा, बी ऐसा दिखाई देगा, सी ऐसा दिखाई देगा, आपको इस तरीके के अक्षर उसमें दिखाई देंगे। अब बढ़े आगे की तरफ। हमने क्या सीखा, प्रकाश का परावर्तन क्या है, तो वो मैंने आपको कई बार बताया। प्रकाश का किसी वस्तु से टकराकर लौट जाना ही प्रकाश का परावर्तन है। ये है हमारी परिभाषा। जब प्रकाश किरणें किसी वस्तु पर गिरती हैं तो टकराकर उसी माध्यम में वापस चली जाती हैं। प्रकाश किरणों की इस प्रक्रिया को ही परावर्तन कहते हैं। दूसरा प्रश्न, एक समतल दर्पण द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब के आकार और वस्तु के आकार का अनुपात क्या है? तो ये हमने पढ़ा ही था कि प्रतिबिंब का आकार वस्तु का आकार एक जैसा होगा तो अनुपात समान होगा। अनुपात क्या होगा? समान होगा। तो इन दोनों का अनुपात समान है। थर्ड प्रश्न, तीसरा क्वेश्चन देख लेते हैं। तीसरा क्वेश्चन हमसे पूछा गया है कि बताइए, हम दर्पण के अलावा किसी और वस्तु में अपना प्रतिबिंब देख सकते हैं, उनके नाम बताओ। तो ऐसी कई चीजें हैं जिसमें हम अपना प्रतिबिंब देख सकते हैं। जितना शीशे के अंदर स्पष्ट दिखाई देता है उतना स्पष्ट न भी दिखाई दे, पर प्रतिबिंब दिखाई तो देता है। जैसे आपने देखा होगा नए नए बर्तन हम घर में लेकर आते हैं, खासकर थाली, उसके अंदर हमें अपना चित्र दिखाई देता है। कैमरे में भी हम अपना चित्र देख सकते, प्रतिबिंब देख सकते हैं, चित्र नहीं प्रतिबिंब, प्रतिबिंब देख सकते हैं। साथ में हम अपना प्रतिबिंब देख सकते हैं जल के अंदर भी। तो ऐसी चीजें जो चमकने वाली होती हैं, खासकर धातु की बनी हुई होती हैं, थाली धातु की बनती है तो उसके अंदर हमें हमारा प्रतिबिंब दिखाई दे सकता है। इसके अलावा पानी, कैमरा और बहुत सारी चीजें हैं जिसमें हमारा प्रतिबिंब हमें दिखाई दे सकता है। इसके बाद एक एक्टिविटी करनी है जो निश्चित ही आपको खुद करनी पड़ेगी। इसका उत्तर मैं बिल्कुल भी आपके लिए लिख नहीं पाऊंगी, क्योंकि करना ये है कागज पे अपना ही नाम लिखना है और उसे दर्पण के सामने रखना है, यानी कि शीशे के सामने रखिए और उसमें जैसे वो उल्टे, पार्श्व उल्टे अक्षर दिखाई देंगे आपको वैसे ही लिखने हैं।
जो उसका पार्श्व उल्टा चित्र दिखाई दे रहा है, प्रतिबिंब दिखाई दे रहा है, वो आप अपनी कॉपी में लिखिए। अब ये मैं आपके लिए क्यों नहीं कर सकती, क्योंकि मुझे आपका नाम नहीं मालूम है। तो फटाफट से इस एक्टिविटी को कर लीजिए। मेरे प्रिय विद्यार्थियों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको Maha Adhyayan की तरफ से मिलने वाली इन वीडियो से आपका काम करने में मदद मिलती होगी, वर्कशीट को समझने में भी आसानी होती होगी। अगर आप चाहते हैं Maha Adhyayan की तरफ से मैं आपके लिए इसी तरह की वीडियोस लाती रहूं, तो उसके लिए ज़रूरी है कि चैनल चलता रहे और चैनल के चलते रहने के लिए ज़रूरी है कि इस पर लाइक्स और शेयर्स आते रहें। तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़रूरी है सब्सक्राइबर्स का बढ़ते रहना। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दीजिए। आपकी वीडियो के नीचे रेड कलर से लिखा हुआ है सब्सक्राइब, क्लिक कर दीजिए, उसका कलर चेंज हो जाएगा और अब वहाँ लिखा होगा सब्सक्राइब्ड। फिर मिलते हैं ऐसे ही वीडियोस के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, खुश रहें। नमस्कार और धन्यवाद।